बिजाई क्षेत्र में कमी और अत्यधिक वर्षा से फसल के नुकसान के कारण दो हज़ार चौबीस से पच्चीस में कपास का उत्पादन सात दशमलव चार परसेंट से घटकर तीस दशमलव दो मिलियन गांठ होने का अनुमान है। यू एस डी ए ने भारत के कपास उत्पादन के अनुमान को तीस दशमलव सात दो मिलियन गांठों तक संशोधित किया है और प्रतिकूल मौसम और कीट संक्रमण के प्रभाव को देखते हुए अंतिम स्टॉक को बारह दशमलव तीन आठ मिलियन गांठों तक कम कर दिया है। दरअसल भारत के कपास बिजाई क्षेत्र में काफ़ी कमी आई है। इस सीजन में एक सौ दस दशमलव चार नौ लाख हेक्टेयर की बुवाई हुई है, जो पिछले साल एक सौ इक्कीस दशमलव दो चार लाख हेक्टेयर से कम है, क्योंकि गुजरात में कई किसानों ने बेहतर रिटर्न के कारण मूंगफली की फसल की ओर रुख किया है। वहीं देखा जाए तो कपास के उत्पादन की कमी से भारत के निर्यात पर असर पड़ने की उम्मीद है, जो एक साल पहले दो दशमलव आठ पाँच मिलियन से घटकर एक दशमलव आठ मिलियन गांठ होने का अनुमान है, जबकि वैश्विक कीमतों को देखते हुए आयात दो दशमलव पाँच मिलियन गांठ तक बढ़ने की उम्मीद है। इसके बावजूद धागे के बाजार में कमजोर मांग और भुगतान की चुनौतियां मूल्य लाभ को सीमित कर सकती है। वैश्विक स्तर पर यू एस डी ए ने चीन, ब्राजील और अर्जेंटीना जैसे देशों में उच्च कपास उत्पादन का अनुमान लगाया है, जो यू एस और स्पेन में हुई गिरावट की कमी को पूरा करता है। दूसरी ओर चीन से कम मांग के कारण, जबकि वैश्विक अंत स्टॉक छिहत्तर दशमलव तीन मिलियन गांठों पर अनुमानित है। Bureau report, Market Times T V.